ये Profit And Loss का Part 6 है। इससे पहले हम पांच पार्ट पढ़ चुके हैं। पांचों पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज हम किस तरह के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। ये प्रश्न बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो आज हम इसका सबसे आसान तरीका सीखेंगे जिससे हम कम से कम समय में इसे बना सके। इस प्रश्न में दिया गया है कि एक व्यक्ति कोई वस्तु खरीद कर 10% हानि में बेच देता है। यदि वह उसे 10% कम में खरीदता तथा 55 रुपया अधिक में बेचता तो उसे 40% का लाभ होता, तो उस वस्तु का क्रयमुल्य कितना है। इसे तो हम एक्स मान के भी बना सकते हैं। हम इसका सबसे आसान तरीका सीखेंगे जिससे आप इस तरह के सभी प्रश्नों को बहुत आसानी से बना सकते हैं। हम 100 को बेस मान के सीखेंगे सारा प्रश्न। मान लेते हैं 100 रुपया जो है वो हमारा कॉस्ट प्राइस है। 100 रुपया माने या 100% माने, आप कुछ भी ले सकते हैं। 100 रुपया जो है उसका कॉस्ट प्राइस है। 10% हानि पे बेचा गया है। सबसे पहले जो पहला सेलिंग प्राइस है, फर्स्ट वाला एसपी है, वो 10% कम है, तो 100 का 10% 10 रुपया, मतलब 90 रुपया जो है उसका सेलिंग प्राइस है। ये पहले वाला है। अब क्या कहा गया है, उसे 20% कम में खरीदता। अब दूसरा एक सीपी आ गया है, 20% कम में अगर वो खरीदता तो सेकंड जो सीपी है उसे हम 20% कम कर लेते हैं, मतलब 80 रुपया जो है वो सेकंड सीपी है और इस पे उसे 40% का लाभ हुआ है। तो 80 का हम 40% निकालेंगे, मतलब 140% निकालेंगे तो वो हमारा एसपी होगा, सेलिंग प्राइस होगा। ये जो है सेकंड वाला सेलिंग प्राइस होगा। तो 80 का 140 बटा हंड्रेड हम कर लेते हैं, ये जीरो कट जाएगा, यहाँ से ये जीरो कट जाएगा। अब यहाँ से कितना मिलेगा, 112 जो है यहाँ से सेलिंग प्राइस मिला है। ये पहला सेलिंग प्राइस था, ये दूसरा सेलिंग प्राइस है। और बोला गया है कि 10% कम में खरीदता तो 55 रुपया अधिक में बेचता तो 40% का लाभ होता। मैंने पहले जो 10% का हानि हुआ है और बाद में जो 40% का लाभ हुआ है, ये इन दोनों का डिफरेंस 55 रुपया आया है। तो पहले 90 रुपया था सेलिंग प्राइस, बाद में 112 रुपया था सेलिंग प्राइस। इन दोनों को हम माइनस करेंगे, 112 माइनस 90, ये जो है 55 के बराबर होगा। हम 100 मान के चल रहे थे, इसीलिए हम इसको परसेंटेज भी मान सकते हैं। तो 112 माइनस 90 कितना होगा, 22%। 22% इक्वल टू 55 रुपया है। तो यहाँ से हम 100% निकाल लेंगे, 55 बटा बाईस गुना हंड्रेड, पचपन बटा बाईस गुना हंड्रेड, इसे हम कटा ले, लेते हैं।
ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह पचे पचपन, यहाँ से दो पचे दस और जीरो पचास, तो पचास और पाँच बचा है, इन दोनों को गुणा करेंगे तो पाँच पचे पच्चीस और एक जीरो लगा देंगे, ढाई सौ रुपया जो है वो इसका सीपी होगा। तो इस तरह के हम जितने भी प्रश्न करेंगे हम इसी तरह बनाएंगे। इस तरह का और एक प्रश्न करेंगे और हम इस शॉर्ट ट्रिक से उसे बनाएंगे। ये पहले जैसा ही प्रश्न है। एक व्यक्ति एक मेज को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, यदि वह उसे पाँच प्रतिशत कम में खरीदता तथा अस्सी रुपया अधिक में बेचता तो उसे बीस प्रतिशत का लाभ होता। मेज का क्रय मूल्य कितना है? हम वैसे ही बनाएंगे। मान लेते हैं सीपी जो है एक सौ रुपया है, तो पहला एसपी कितना होगा, दस प्रतिशत लाभ पे बेचा है तो एक सौ दस रुपया होगा। इस हिसाब से दूसरा सीपी क्या कहा गया है कि पाँच प्रतिशत कम में खरीदता, तो दूसरा सीपी पाँच प्रतिशत कम कर लेते हैं, पंचानवे रुपया हो जाएगा। और तो दूसरा एसपी कितना होगा, बीस प्रतिशत लाभ पे बेचा गया है तो पंचानवे का जो है एक सौ बीस बटा हंड्रेड हम कर लेंगे। इसे काट देते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस बार में ये छः बार में, यहाँ से उन्नीस और छः बचा तो उन्नीस गुना छः कितना होता है, एक सौ चौदह रुपया। तो ये जो है सेकंड वाला सेलिंग प्राइस हमें मिल गया है। ये हमारा दो काम हो गया, ये फर्स्ट सेलिंग प्राइस और ये सेकंड सेलिंग प्राइस। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, अस्सी रुपया है। एक सौ चौदह माइनस एक सौ दस इक्वल टू अस्सी रुपया है। इसको हम परसेंटेज भी मान सकते हैं, तो एक सौ चौदह माइनस एक सौ दस चार प्रतिशत इक्वल टू अस्सी रुपया। तो हम यहाँ से हंड्रेड प्रतिशत निकालेंगे, अस्सी बटा चार गुना हंड्रेड। यहाँ से हम इसे पच्चीस बार में काट देते हैं, पच्चीस अठी कितना होता है दो सौ, और एक जीरो यहाँ से लिख देंगे, दो हज़ार जो है वो उसका कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। तो ऐसे जितने भी प्रश्न आए हम इस मेथड से ही बनाएंगे और ये बहुत ही सिंपल मेथड है और बहुत ही बढ़िया कंसेप्ट है, इससे आप आसानी से ऐसे प्रश्नों को बना सकते हैं। इस प्रश्न में दिया गया है कि सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपया में बेचने पर पाँच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो एक गेंद का क्रय मूल्य कितना है। इस तरह के प्रश्न में दो टाइप के प्रश्न आते हैं। पहले हम इस प्रश्न को सीखेंगे, उसके बाद हम एक दूसरे टाइप का प्रश्न भी सीखेंगे। ये बहुत ही सिंपल है। सत्रह गेंदों को सात सौ बीस रुपया में बेचा गया है, जहाँ पे पाँच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि हुई है।
सत्रह गेंदों का जो एसपी है, सत्रह गेंद का जो एसपी है वो सात सौ बीस रुपया है। पाँच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हमें हानि हुई है। अगर इसमें से हम पाँच माइनस कर दें तो बारह गेंद बचेंगे। बारह गेंद जो बचेंगे, इस गेंद का जो दाम है बारह गेंद का वो सात सौ बीस रुपया है। पाँच गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि हुई है कहा गया है, तो हमने पाँच माइनस कर दिया, तो ये जो सात सौ बीस रुपया है वो बारह गेंद का दाम हमें यहाँ से मिल जाएगा। अगर बारह गेंद का जो दाम है वो सात सौ बीस रुपया है तो हम यहाँ से एक गेंद का दाम आसानी से निकाल सकते हैं। सात सौ बीस बटा बारह, साठ बार में ये कट जाएगा। साठ रुपया जो है वो एक गेंद का दाम है। बारह गेंद का दाम सात सौ बीस रुपया है और उसमें हमने सत्रह गेंद को बेचा है, इसीलिए पाँच गेंदों का जो क्रय मूल्य है उतना ही हमें हानि हुआ है। तो ऐसे प्रश्न भी आते हैं और इसमें और एक टाइप का प्रश्न है वो भी हम सीखेंगे। इस प्रश्न में दिया गया है कि एक दुकानदार को बारह कॉपी बेचने पर चार कॉपी के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत कितना है। यहाँ बारह कॉपी और चार कॉपी के सिवा यहाँ पे कुछ नहीं दिया गया है, तो इसे हम कैसे बनाएंगे, इसका हम सबसे आसान तरीका सीखेंगे। बारह कॉपी का जो एसपी है, अगर उसमें से हम बारह कॉपी का सीपी को माइनस कर दे तो हमें क्या मिलेगा, ये लाभ मिलेगा, हमें प्रॉफिट मिलेगा। यहाँ से बारह कॉपी का जो भी सेलिंग प्राइस होगा उसमें से अगर हम बारह कॉपी के कॉस्ट प्राइस को माइनस कर दें तो यहाँ से हमें लाभ मिलेगा, जो कि चार कॉपी के विक्रय मूल्य के बराबर होगा, चार कॉपी के एसपी के बराबर होगा, ऐसा प्रश्न में दिया गया है। हम क्या करेंगे, जो एसपी यहाँ है और जो एसपी यहाँ है इसे हम एक साइड में ले लेते हैं। तो यहाँ से बारह एसपी सेलिंग प्राइस माइनस चार एसपी, ये एक साइड में आ गया, दो सेलिंग प्राइस, ये माइनस है वहाँ जाकर प्लस हो जाएगा बारह सीपी। इसे हम माइनस करेंगे तो बारह एसपी माइनस चार एसपी, बारह में से चार जाएगा, कितना होगा आठ सेलिंग प्राइस इक्वल टू बारह कॉस्ट प्राइस। आप ध्यान से देखेंगे कि ये प्रश्न जो है अब जो यहाँ से निकला है, इससे पहले हम पार्ट थ्री वाले वीडियो में एक ऐसा टाइप का प्रश्न किया था जिसमें प्रश्न था कि आठ वस्तु का विक्रय मूल्य बारह वस्तु के क्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ या हानि प्रतिशत बताएं। तो ऐसे प्रश्न में हम क्या कर रहे थे, ये जो मान था उसका हम अपोजिट पकड़ रहे थे, तो यहाँ भी हम वही करेंगे। अगर आपने पार्ट थ्री वाला वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख लेंगे। इसे अब हम उल्टा कर लेंगे, बारह जो सीपी है उसे बारह एसपी मान लेंगे और जो आठ एसपी है उसे आठ सीपी मान लेंगे। ये सेलिंग प्राइस हो गया, ये कॉस्ट प्राइस हो गया। यहाँ से हम लाभ निकाल लेंगे, बारह में से आठ जाएगा, चार जो है लाभ होगा।
और लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, इसके नीचे क्रयमूल्य होगा, क्रयमूल्य जो है सी पी आठ है, यहाँ आठ होगा इंटू हंड्रेड, इसे कटा देंगे, चार दूनी आठ, पचास बार में ये कट जाएगा, तो पचास प्रतिशत जो है वो उसे लाभ हुआ है। ऐसे प्रश्नों को हम इस तरह बनाएंगे। इस तरह का और एक प्रश्न कर लेते हैं, इससे हमें कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ये पहले जैसा ही प्रश्न है, छत्तीस संतरे बेचने पर एक फल वाले को चार संतरों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, तो हानि प्रतिशत हमें निकालना है। यहाँ हानि हो रहा है तो यहाँ कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होगा, तो हम क्या करेंगे, छत्तीस जो संतरा है उसका सीपी से हम छत्तीस संतरा का अगर सेलिंग प्राइस को एसपी को माइनस करें तो हमें चार संतरा के एसपी सेलिंग प्राइस विक्रय मूल्य के बराबर हानि होता है, ये इसका इक्वल हो जाएगा। यहाँ से हम छत्तीस सीपी को यही रहने देते हैं, यहाँ चार एसपी है, एसपी को उधर ले जाएंगे, प्लस में ये छत्तीस एसपी सेलिंग प्राइस हो जाएगा। यहाँ से हमें मिलेगा चालीस सेलिंग प्राइस, यहाँ से छत्तीस सिक्स सीपी। अब हम इसे क्या करेंगे, उल्टा कर लेंगे, चालीस को हम सीपी मान लेंगे और छत्तीस को हम एसपी मान लेंगे। तो यहाँ से हमें लॉस हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, लॉस इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है और सेलिंग प्राइस कम है। तो चालीस में से छत्तीस माइनस करेंगे, चार जो है लॉस है, कॉस्ट प्राइस कितना है चालीस इंटू हंड्रेड, इसे हम कटा देते हैं, दो दूनी चार, दो पचे दस और दो दूनी चार, दस प्रतिशत जो है उसे यहाँ से हानि हो रहा था। तो इस तरह के प्रश्न भी कॉम्पिटिटिव के एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं। हम ऐसे प्रश्नों को इस ट्रिक के माध्यम से आसानी से बना सकते हैं।